इस बीच भुकम के तेज जटकों से चीन का सिचुवान प्रांत हिल गया एक दिन पहले आए भुकम की तीवृता रिक्टर स्केल पर 6.8 मापी गए जिसमें 46 लोगों की जान गवाने की खबर भी सामने आई क्योंकि चीन में महसूस किये गए भुकम के जटकों ने सिचुवान प्रांत में रहने वाले लोगों को हिला कर रख दिया सामने आई तस्वीरों में भुकम के जटकों से सड़क पर लगे पेड़ ऐसे हिलते दिखे जैसे कोई हलका पुलका खिलोना ये मनजर देखकर वहां से गुजर रहे लोग घबरा गए भुकम की तीवरिता का इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि कई मकानों की छटे उसके आगे टिक नहीं पाई और भरभरा का सड़क पर गिर गई जिसके बाद इलाके में दूल का गुबार चा गया लेकिन इन हालात में लोगों के सामने ये परेशानी खड़ी हो गई कि वो अपनी जान बचाने के लिए जाएं तो कहा जाएं क्योंकि हर तरफ भुकम के कारण खत्रा मंडरा रहा था वहां के पहाडी लाखों में तो पहाडों का मलबा आकर सड़क पर गिर गया और कई रास्ते सवजह से बंद हो गए और लोग बीच रास्ते में फस गए जो जहां था उसके लिए वही खड़े रहना मजबूरी हो गया ऐसे में उन लोगों को अपने एक तरफ कुआ और दूसरी तरफ खाई नजर आने लगी भुकम से कुछ मकान तो सड़क के अंदर ही धंस गए इन हालात में कई लोगों की मौत हो गई और कुछ लोगों के शवों को रेस्क्यू टीम ने नदी नालों के अंदर से निकाला और खुदरत के इस मार से जिन लोगों की जान बच गई उनके जखमों को भरने की हर मुमकिन कोशिश की गई इन हालात में वहां के प्रशासन की टीम भी फॉरन अक्शन मूड में आ गई और रेस्क्यू टीम के साथ फायर ब्रिगेट के करमचारियों और आपदा प्रबंधन की टीम को तुरंत भुकम से प्रभावित जगों के लिए रवाना किया गया बताया गया कि इस काम में फायर ब्रिगेट के करीब 1100 करमचारियों की मदद ली गई साथ ही पचास लोगों की रेस्क्यू टीम और आपदा प्रबंधन की टीम के खरीब 100 करमचारियों को लोगों की मदद के लिए रवाना किया गया इन सब के अलावा भुकम से प्रभावित लोगों के लिए हज़ारों टेंट लगाए गए जहां उनके लिए कंबल से लेकर खाने पीने की विवस्था की गई यही नहीं एक हेलिकॉप्टर को भी राहत बचाव के काम में लगाया गया